नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। जम्मू में बुधवार को बादल छाए रहे। जम्मू कश्मीर में दो दिन की गर्मी के बाद मौसम एक बार फिर से बदल गया है। जम्मू सहित प्रदेश के कई इलाकों में बादल छाए हुए हैं, वहीं पहाड़ी क्षेत्रों में हल्की बर्फबारी हुई है। इससे तापमान में गिरावट देखने को मिल रही है। जम्मू कश्मीर में दो दिन की गर्मी के बाद काफ़ी अच्छा मौसम देखने को अब मिल रहा है। पुंछ जिले के निचले क्षेत्रों में बारिश हुई है, वहीं मुगल रोड सहित कई ऊंचाई वाले क्षेत्रों में ताज़ा बर्फबारी हो चुकी है। रियासी में दोपहर में हुई हल्की बारिश और इसके अलावा कई जगहों पर बादल छाए रहे। मौसम विभाग ने कहा है कि श्रीनगर में 13 और 14 मार्च को काफ़ी व्यापक स्थान में हल्की बारिश हो सकती है और पहाड़ी स्थानों पर बर्फबारी की संभावना हो सकती है और 20 के बाद मौसम सामान्य बना रहेगा। हालिया बर्फबारी के बाद जम्मू कश्मीर के बडगाम में दूध दूध पथरी इलाके में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा आपको बादल देखने के लिए मिले, जिसके बाद वहाँ जो टूरिस्ट लोग आए थे उनके लिए काफ़ी अच्छा मौसम हो गया और उनको वहाँ पर बर्फ़बारी देखने के लिए मिल गई। साथ ही जो टट्टू सवारी करना चाहते थे उनके लिए भी ये काफ़ी अच्छा हो गया। सुरम्य परिदृश्य के वजह से जो पर्यटक थे उनको एक अनूठा अवसर मिल गया यहाँ पर घूमने फिरने का और बर्फबारी के बाद टट्टू की सवारी गतिविधियों में अचानक से मांग बहुत ज़्यादा बढ़ गई। पर्यटकों ने खूब सुंदरता के साथ यहाँ पर पर्यटक घूमते रहे और टट्टू की उन्होंने सवारी की। एक स्थानीय लोगों ने बताया वहाँ पे कि यह बहुत अच्छा गांव है और चारों तरफ पर्यटन यहाँ पर जो उसकी अर्थव्यवस्था है वो पर्यटकों पर ही निर्भर करती है और बड़ी संख्या में पर्यटक यहाँ पर आते हैं तो हमारी आय बढ़ जाती है और ये जो टट्टू की सवारी कर रहे हैं यही उनकी रोजी रोटी होती है। और एक और ने एक और स्थानीय लोगों ने इस तरह से बातें करते हुए बताया कि बर्फ़बारी के बाद हमारी आय बढ़ जाती है, हम हमेशा पर्यटकों की दूध पथरी ले जाते हैं और वहाँ उन्हें पाँच से छः प्रसिद्ध पर्यटक स्थलों को दिखाते हैं और उनके अनुभव के बारे में बात करते हैं, तो ये काफ़ी अच्छा होता है। साथ ही एक पर्यटक से भी बात की, उसने भी कहा कि उनको घुड़सवारी का जो अनुभव था वो काफ़ी अद्भुत था, उनके लिए काफ़ी अच्छा और काफ़ी बेहतरीन ट्रिप साबित हुआ है।
यहाँ चार गांव हैं, यहाँ इस पे चार गांव का रोजगार है यहाँ।
हम्म।
हाँ,
तो कहाँ कहाँ ले जाते हैं आप टूरिस्ट को यहाँ?
टूरिस्ट को लेता है वो रिवर पे, शाली गंगा रिवर पे और धोबी घाट, वो जहाँ जिग जिग मोड़, ये शाही पैंट, छः पॉइंट है सर यहाँ। हाँ,
तो कितना ज़रूरी ये टूरिज़्म है हमारे लिए?
बहुत ज़रूरी है सर, इन्हीं के वसादत से ये रोज़गार हमारा चल रहा है। जितना टूरिस्ट यहाँ आता है उतना रोज़गार हमारा चलता है। हाँ सर,
तो इस साल अच्छी बर्फबारी हुई यहाँ पे?
उतना नहीं हुआ सर जहाँ पहले साल में हुआ, इस साल में उतना बर्फ़ नहीं हुआ। हाँ, यहाँ बर्फ़ थोड़ा कम है।
तो कहाँ कहाँ से टूरिस्ट आते हैं यहाँ पे?
केरला से आते हैं या गुजरात से आते हैं सर, यूपी से आते हैं। हाँ, बहुत जगहों से आते हैं, दिल्ली से।
तो कितना कोऑपरेशन आप आपकी तरफ से मिलता है उनको?
बहुत अच्छा कॉपरेशन उनको मिलता है, डिस्काउंट भी होता है, उतना ज़्यादा रेट यहाँ लेता नहीं जितना पहलगाम में लेता है या गुलमर्ग में लेता है, यहाँ उतना रेट नहीं लेता है।
जब से स्नोफॉल हुआ अल्हम्दुलिल्लाह सभी लोगों को यहाँ रोज़ी रोटी मिलता है। तो यहाँ से लेके दूध पथरी जाते हैं, यहाँ पाँच छः पॉइंट्स दिखाते हैं, यहाँ शाली गंगा रिवर तक बहुत सारे पॉइंट्स आते हैं, परहेज मैदान आता है, यहाँ मतलब दूध पथरी हटमेट एरिया आता है, शाली गंगा रिवर आता है, बहुत सारे पॉइंट सर आते हैं यहाँ। हाँ,
तो इन ये जो लड़के भी नए नए आए हैं उनका भी रोज़गार चलता है?
अल्हम्दुलिल्लाह जो भी लड़के यहाँ मतलब क्वालिफाइड लोग हैं, टीडीसी पास ग्रेजुएट करके लोग हैं यहाँ जो अपना घोड़ी चलाते हैं, यहाँ सभी लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ी रोटी मिलता है। तो अगर हम जब से यहाँ स्नोफॉल हुआ तो उससे पहले की बात अगर हम करें तो यहाँ सब लोगों को खाली हाथ लौटना पड़ता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब से यहाँ अच्छी खासी बर्फबारी हुई हुई दूध पथरी में, तब से सब लोगों का रोज़ी रोटी अच्छी से चल रहा है।
तो कितना ये कोऑपरेट करते हैं टूरिस्ट को?
टूरिस्ट के साथ जो भी टूरिस्ट यहाँ आता है आप खुद उनका रिव्यू देखेंगे, अच्छा मतलब बिहेवियर उनके साथ होता है।
हॉर्स राइडिंग कैसा लगा आपको?
बहुत अच्छा है, अम, क्योंकि it is a very tough terrain for a car to come. तो अ, घोड़े is always a better convenience. तो बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे लोगों के साथ भी।
तो पहली बार आप घोड़े पे चढ़े हैं ऐसे?
हाँ, इससे पहले पहलगाम में चढ़ चुके थे बायसरन वैली के लिए, तो वहाँ भी बहुत अच्छा रहा है। मतलब वहाँ तो और भी टफ टेरेन होता है, रोड्स नहीं होते, तो बहुत अच्छा है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।